नमस्कार मैं डॉक्टर मम्ता खंडेकर MNS News Live के सभी दर्शोगों का स्वागत करती हूँ आईए देखते हैं आज की कुछ खास खबरे बैंगलरू में गिरी इमारत, एक की मोत, कई घायल करनाटक की राजधनी बैंगलूरू के त्यागराज नगर इलाके में एक निर्मानाधीन इमारत गिर गई हाथसे में एक शक्स की मोत हो गई जब की कुछ लोग मलबे की चपेट में आकर घायल हो गए है मलबे में दो लोगों के फसने की आशंका है बताया जाता है कि इससे एक वैक्ति की मोत हो चुकी है इसके बगल में एक और इमारत भी गिर गई है अब बढ़ते हैं अगली खबर की और संसदिय मंत्राले की बैठक सोमार को शीतकालिन सत्र की तारीक होगी तै संसत के सीतकालिन सत्र को लेकर सोमार से केंद्रिय संसदिय मंत्राले अपनी तैयारी शुरू करेंगा इसके लिए संसदिय राज्यमंत्री अरजुन राम मिःग्वाल ने इसके जानकारी दी यह सत्रविधान सबा चुनाओं के बीच शुरू होगा अब बढ़ते हैं अगली खबर की और काशी में बनेगे राम मंदिर निर्मान की रणनिती भागवत और मोधी शहर में रहेंगे मोजूद संधप्रमुप मोहन भागवत छे दिवसिय प्रवासकर वारानसी पोहचे इससे पहले फरवरी महने में भाशीतकाली प्रवास कर चुके हैं चुनाओं से पहले भागवत का वारानसी में प्रवास निश्चिक तोर पर राम मंदिर निर्मान को लेकर एक बड़ी रननिती के रूप में देखा जा रहा है MNS News Live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi एप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार